मध्यप्रदेश के खंडवा में भूतों का मेला लगता है जो जिहां हम आपको दिखाते हैं भूतों का मेला जहां भूत नाशते भी हैं और गाते भी हैं यह मेला खंडवा जिले के सैलानी में लगता है जो की होली से लेकर रंग पंचमी तक चलता है देखे हमारी इस खास र जिहां यह नजारा है उस भूतों के मेले का जो हर साल होली से लेकर रंगपंचमी पर खंडवा जिले के सैलानी में लगता है लोगों का मानना है कि दरगाह में लगी जाली को छूते ही प्रेत बाधित के अंदर का भूत बाहर आ जाता है जो भूत पलीत लग जाते हैं जिने कुछ दिकत हो जाती है हवा वावा की तो यह बावा के पास से उन्हें फायदा लगता है और जो भी करते हैं मालिक सरकार करते हैं हम कुछ नहीं करते हैं यहां पर हम सी बावा सरकार की खिदमत करते हैं और कई वर्षे से यहां कई हजार लाकों करोडों की संका में पब्लीक आती है, यहां मतलब आती-जाती रहती है और कई वर्स से आ रही है। यहां का नियम है विया आप जाओ मालिक पास बंदन बांदो मालिक के काम से आए हमारा काम हो जाए एक बंदन बांदो मालिक पास और जो भी मालिक को फाइदा लगाना है देने वाली करने अलिजात अल्ला की है लेकिन बावा सरकार के गरम से फाइदा लगा है बावा के पास वह चमतकारिस्तान है अद्बूद है मतलब अपने आप में अद्बूद है एविस्षणिय है और यहां पर मतलब जिसको भी प्रेट वादा रहती है जिसका करादारा रहता है मतलब क्या रहता है कि वह से लोग करे धरे पर यकिन नहीं करते हैं लेकिन वाकई में यह चीज होती है और उन सब चीज को इलाज यहीं पर होता है और कम से कम भी विगत दस साल चे मैं यहां आ रहा हूँ और अच्छा फायदा मिला है और यहां आने वाले हर एक मतलब उसका इलाज होता है जिसको जो भी तकलिव रहती है प्रेट वादा के हिसाब से और अच्छा इलाज होता है यह भूतों का मेला होली फर लगता है और पांच दिनों तक रंग पंच्मी तक चलता है लोगों की माने तो सैलानी बाबा की दरगाह से कोई खाली हाथ नहीं लोटता है जो भी प्रेट बाधित बाबा की दरगाह पर पहुचा उसे वहां से फायदा पहुचा है वही कई लोग तो ऐसे भी है जो बाबा की दरगाह पर आचुके हैं जिनकी सैलानी बाबा से या टूट आस्था बनी हुई है आपको बता दें कि टीवी 24 किसी भी प्रकार की अंधरश्वास को बढ़ावा नहीं देता है खंडवा से नासीर खान की खासर को